Hello everybody, आज हम बनाने जा रहे हैं khatti meethi aam ki chutney, जो खाने में बहुत टेस्टी और झटपट बन जाती है। Please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel. Chutney बनाने के लिए हमें चार आम छील कर इस तरह से काट लेना है या मोटा-मोटा कद्दूकस कर लें। चार aamkichatni के लिए जिन मसालों की ज़रूरत है वह मसाले ज़्यादातर सबकी रसोई में मिल जाते हैं। आधा चम्मच भुना ज़ीरा, एक चुटकी फूड कलर, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच पिसी सौंफ, आधा चम्मच कलौंजी, आधा चम्मच लाल मिर्च, एक कटोरी चीनी। प्रेशर कुकर में सारे आम और बताए हुए मसाले मिक्स कर दें। अब हल्की आंच पर हमें तीन सीटियां लगानी हैं, तब तक के लिए इंतज़ार करें। अब कढ़ाई में आधा चम्मच देसी घी को हल्का गरम करना है। कुकर में से बनी हुई चटनी को कढ़ाई में पलट देना है। अब मैशर की सहायता से धीरे-धीरे चटनी को मैश करना है। चटनी को ज़्यादा ना सुखाएं, उसे हल्का सा गीला ही छोड़ दें और फ्लेम बंद कर दें। वाह, देखिए कितनी स्वादिष्ट लग रही है ये चटनी। प्लीज़ इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।